अस्सलाम वालेकुम everyone and I welcome you all to Rahat's Kitchen. आज की जो हमारी रेसिपी है वो है chicken pulao की, लेकिन उसको हम barbq का स्मोक देंगे तो वो बहुत ही मज़ेदार bbq chicken pulao बन जाएगा, जिसे हम बाकी सारी चीज़ों के साथ सर्व करेंगे। लेकिन सबसे पहले आपने जाके हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और इस वीडियो को जाके लाइक एंड शेयर कर दें। तो अब हमने चिकन लिया है बोन के साथ, आप बोनलेस भी ले सकते हैं। एक किलो चिकन है और इसके अंदर जो हम मसाले डालना शुरू करेंगे उसमें पहले जाएगा टिक्का मसाला जो एक चाय का चम्मच है, पेपरिका पाउडर जाएगा जो आप ऑप्शनल है, अगर नहीं है तो आप इसे स्किप भी कर सकते हैं। चिली फ्लेक्स यानी कुटी हुई लाल मिर्च इसके अंदर जाएगी, धनिया पाउडर इसके अंदर हम डालेंगे, थोड़ा डालेंगे, that is half tea spoon, ज़्यादा हमने नहीं डालना। ज़ीरा पाउडर की भी सेम क्वांटिटी है। इसके बाद हम इसके अंदर डालेंगे जो है टेट्रा पैक की क्रीम, ये बहुत मज़ेदार क्रीमी सा इसका फ्लेवर होगा, तो उसमें क्रीम जाएगी एंड मायोनीज़ जाएगी। हम इसके अंदर मायोनीज़ आप छोड़ भी सकते हैं, स्किप भी कर सकते हैं। अब इसके अंदर हमने लीमू का रस डालना है, एक लीमू का। अगर लीमू छोटे हों तो तकरीबन आप वन एंड हाफ भी डाल सकते हैं। अब हम इसके अंदर दही डालेंगे जो तकरीबन तीन खाने के चम्मच है और इसके अंदर लहसुन अदरक का पेस्ट जाएगा। ये सारी चीज़ें डालने के बाद हम इसे अच्छे तरीके से मिक्स करेंगे। ये जो हमारी मैरिनेशन है ये बहुत क्रीमी सी और बहुत रिच है। इसके बाद हम इसके अंदर नमक डालेंगे अपने टेस्ट के हिसाब से और मैरिनेट करने के लिए रख देंगे। तकरीबन आपने कम से कम इसे तीस मिनट मैरिनेट करने के लिए छोड़ना है, एक घंटा या ओवरनाइट भी आप इसे मैरिनेट करके रख सकते हैं। अब हमने दो जो हमारे सालन के चम्मच होते हैं वो हमने ऑयल के इसके अंदर डालने हैं। फिर हमारे जो सारे गरम मसाले हैं जिसकी मैंने क्वांटिटी आपके सामने लिख दी है ये सारे हम डालेंगे। इसके बाद हम इसके अंदर चॉप हुई हुई प्याज डालेंगे और इसे अच्छे तरीके से सौते कर लेंगे कि हमारी जो प्याज है वो अच्छे से ब्राउनिश हो जाए और उसका जितना हमारे पुलाव में प्याज अच्छे से ब्राउन हुआ वो होगा उसी तरीके से आपके पुलाव का कलर खूबसूरत आता है। अगर आप प्याज को कम ब्राउन करेंगे तो आपके एंड में जो आपके चावल है ना उनका कलर लाइट सा आएगा और ज़्यादा करेंगे जैसे हमारे हुए में तो उसका कलर आपका बहुत मज़े का ब्राउनिश और जैसे पुलाव का कलर होता है वैसे आएगा। अदरक लहसुन का पेस्ट डालना है और उसके बाद हमने इसके अंदर तीन से चार टमाटर की प्यूरी बना के डाल दें या आप टमाटर पेस्ट डाल सकते हैं जो ये सालन वाला एक चम्मच होगा। अच्छे से जो हमारी प्यूरी है उसका पानी वेपोरेट हो जाए। अच्छे से भूनने के बाद हमने इसके अंदर लाल मिर्च पाउडर, हल्दी पाउडर, बिरयानी मसाला भी डाल रहे हैं ताकि एक अच्छी सी खुशबू आ जाए इसके अंदर से, और धनिया पाउडर एंड ज़ीरा पाउडर डालेंगे और कलौंजी वन बाय फोर टी स्पून इसके अंदर डाल देंगे। कुटी हुई लाल मिर्च डालेंगे और इसे अच्छे से हम इसकी भुनाई करेंगे, अच्छे से इसे मिक्स करेंगे। उसके बाद इसके अंदर दही जाएगी जो पाँच खाने के चम्मच है। अच्छे से इसको मिक्स करना है, इसका कलर बहुत मज़े का हो जाएगा। और फिर उसके बाद हम इसके अंदर चिकन क्यूब डालेंगे, एक ऑप्शनल है, अगर आपके पास नहीं है तो आप इसे स्किप भी कर सकते हैं। ये सारी चीज़ें डालने के बाद हमने इसे अच्छे से एक बारी मिक्स करना है, इसकी भुनाई अच्छे से करेंगे और फिर इसे हम साइड पर रख देंगे। अब जो हमारा दूसरा स्टेप है हम उसकी तरफ जाते हैं। दूसरे स्टेप में हमने यही सालन वाला चम्मच एक चम्मच भर के ऑयल डालना है और उसे हीट कर लेना है किसी और बड़ी देगची में। अब हमने उसके अंदर अपनी जो मैरिनेट हुई हुई चिकन थी वो हम डालेंगे।
ऐसे नीचे फ्लैट करके रख देंगे और इसको तब तक हमने पकाना है तकरीबन मीडियम फ्लेम में कि इसका जो नीचे वाला हमारी जो चिकन है ना उसका नीचे से कलर ब्राउन होना शुरू हो जाए। जैसे ही उसका कलर नीचे से चेंज होना शुरू हो जाएगा तो हम उसे चेंज कर देंगे, उसकी साइड उसे फ्लिप कर देंगे। उसके बाद जिस बोल में हमने चिकन मैरिनेट की थी उसमें जो मैरिनेशन वाला मसाला था वो इसके अंदर डाल के ढक्कन लगा के हमने 20 मिनट के लिए इसे छोड़ देना है। 20 मिनट में हमारी चिकन अच्छे से गल जाएगी। अगर आपकी ना गले तो आप ज़्यादा टाइम भी दे सकते हैं। हमने उसे स्लो फ्लेम पे यानी दम वाली आग पे 20 मिनट के लिए छोड़ दिया था। अब जब हमारी चिकन पक जाएगी तो हमने इसके अंदर से अपनी सिर्फ चिकन के जो पीसेज हैं वो उठाने, ग्रेवी नहीं उठानी जो नीचे है, क्योंकि ग्रेवी के अंदर फ्लेवर है। हमने सिर्फ चिकन चिकन उठाना है और जो हमने पहले ग्रेवी बनाई थी प्याज और टमाटर वाली वो हम इसी जो हमारी देगची है उसके अंदर ट्रांसफ़र कर देंगे। वही ग्रेवी वाली देगची के अंदर हमने फोर एंड हाफ ग्लास पानी के डालने, क्योंकि उसके अंदर फ्लेवर्स हैं, वो सारा पानी हमने इसके अंदर ट्रांसफ़र कर देना है और इसे ढक्कन लगा के रख देना है अंटिल हमारे इसमें पानी में उबाल आ जाए। जब उबाल आ जाए तो पहले से हमने सोक कर लिए थे चावलों को, वो हमने डालना है। जो चावल जो थे वो तीन गिलास थे। चावल डालने के बाद हमने इसे थोड़ी देर पकने के लिए छोड़ देना है और इसके अंदर नमक डाल देंगे। नमक आप जितने टेस्ट जो आपका है ना नमक का, उससे थोड़ा सा ज़्यादा डलता है, क्योंकि पुलाव में फिर नमक जो है वो रिड्यूस हो जाता है। और हमने जब इसका पानी अच्छे से खुश्क हो जाएगा तो हमने ढक्कन लगा के इसे तवे के ऊपर हल्की आग पर छोड़ देंगे ताकि हमारा जो चावल है वो पक जाए। अब हम एक कटोरी लेंगे या फॉयल के अंदर कोयले को अच्छे से हमने हीट कर लिया था वो रखेंगे और ऊपर से ऑयल डाल के इसे लिड लगा के अपने चिकन के अंदर स्टोर कर देंगे। हमारे जो चिकन है उसके अंदर कोयले का एक बहुत अच्छा सा फ्लेवर आ जाएगा। जब हमारे चावल अच्छे से पक जाएंगे तो हमने जो हमारी चिकन थी जिसे हमने धुआं दे दिया था उसको हम इसके ऊपर डालेंगे। ऊपर डालना है और इसे मिक्स नहीं करना, बस ऊपर डाल के और जो बोल में जो भी ऑयल और जो भी चीज़ रह गई है वो इसके अंदर डालकर और हमने चिकन को सेपरेट करना है। और इसके ऊपर हम बाकी जो चीज़ें डालेंगे उसमें हरी मिर्च है चार से पाँच, हमने धनिया लेना है मुट्ठी भर कर, वो इसके ऊपर हम स्प्रिंकल कर देंगे। लीमू के स्लाइसेस हैं, अगर आप नहीं डालना चाहते तो ये लाइक ऑप्शनल है, आप इसे स्किप भी कर सकते हैं। अब हमने देगची के ढक्कन के ऊपर कपड़ा लगा के इसे ढक देना है तकरीबन स्लो फ्लेम पे कि हमारे जो इसमें चावल है इसे दम लग जाए। जब अच्छे से दम लग जाए और अच्छी सी इसके अंदर से खुशबू आना शुरू हो जाएगी तो हमने अपने चावलों को अच्छे से मिक्स करना है कि जो चिकन है वो अच्छे से मिक्स हो जाए चावलों के अंदर। फिर आप इसे निकालें गर्मा गर्म किसी भी दावत पे, किसी भी लाइक फैमिली डिनर हो, कोई ईद हो या कोई भी फंक्शन हो, उस पर आप इसे सर्व करें और आपको गारंटी है कि ये सबको पसंद आएगा। ये बहुत मज़े की chicken pulao की रेसिपी है विद लाइक barbq का फ्लेवर एंड barbq का टेस्ट is something बहुत मज़ेदार और आपको ये बहुत पसंद आएगा। अगर आप इसे रायते के साथ एंड सलाद के साथ सर्व करेंगे तो ये आपको एक नेक्स्ट लेवल पे ले जाएगा और ये आपकी लिस्ट में शामिल हो जाएगा। और अगर वीडियो पसंद आई तो हमारे इस वीडियो को जाके लाइक करिएगा, share कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। अल्लाह हाफिज़।